सरकार बनाने और सत्ता के शिखर तक पहुचाने में महिलाओं की एहम भूमिका होती है पार्टिया भी ये बात समझती हो और यही वजह है कि बीजेपे हो या कॉंग्रेस दोनों हिदल आधी आबादी को सातने की कवायद में जुटे हैं लेकिन जब बात महिलाओं को प्रतिनिधित्व देने की आती है तो पार्टिया हाथ खीशती नजर आती है अब देखना हुगा कि महिला आरक्षन बिल का समर्थन करने वाली पार्टियां इस बार कितनी महिलाओं को टिकेट देती है मत्यप्रदेश में बंपर जीत दिलाने वाली आधियाबादी को महिला आरक्षन बिल के बाद 33 पीसिदी टिकेट की उम्मीद है अब तक के चुनावों में किसी भी पार्टी ने 15-20 पीसिदी से जादा टिकेट महिलाओं को नहीं दिये पिशले लोग सभाचुनाव की बात करें तो बीजेपी ने 4 और कॉंग्रेस ने 5 महिलाओं को मैदान लोतारा था विधान सभाचुनावों में भी सूरते हाल को चैसा ही रहा आधियाबादी मिलेगा पूरा हक 2008 के विधान सभाचुनावों में बीजेपी कॉंग्रेस ने दिये कुल वासक टिकेट 2013 के विधान सभाचुनावों में बीजेपी कॉंग्रेस ने दिये कुल इक्यावन टिकेट 2018 के विधान सभाचुनाव में बीजेपी कॉंग्रेस ने दिये कुल 55 टिकेट 2023 के विधान सभाचुनाव में बीजेपी कॉंग्रेस ने दिये कुल 57 टिकेट 2019 के लोग सभाचुनाव में बीजेपी ने 4 तो कॉंग्रेस ने 5 महिलाओं को टिकेट दिये सीटों की संख्या के हिसाब से महिलाओं पर भरोसा जटाने में पार्टियों ने हमेशा कंजू सीकी है पार्टियां महिलाओं की भागिदारी बढ़ाने की बात तो कर रही हैं लेकिन कितनी महिलाओं को लोगसभा का टिकट दिया जाएगा इसका जवाब किसी के पास नहीं है पार्तियंता पार्टी ने संगठन में भी 33% रेजर्वेशन दिया है और जहां जीतने की संभावना महला प्रत्यासियों की होगी वहां महलाओं को उम्मीद्वार भी बनाया जाएगा तो भाजपा तो बनाती रही है कांग्रेस की तो ना प्रोसो ना महला जीतने की कोई संभावना दूर तलक नहीं है इसलिए वो केवल ठगने का काम कर रहे है बिल्कुल मिलना चाहिए उतारना चाहिए आधी आबादी देश की वहीं है तो उनके साथ जी वोट पर्जिशन उनका जादा है 50 परसंट आबादी एदी उनकी है तो उनके अधिकारों में हम लोग अवेलना क्यों करें वो सिर्फ घर पर काम करने की ही शोभाइमान वस्तू थोड़ी है जब हाइली एजुकेटेड है और महिलाओं के आने से एक बहुत बड़ी बात में कह रहा हूं कि करप्शन पर भी लगाम लगेगा अब कभी भी लोगसभा चुनाओं की रणभेरी बस सकती है तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी है और पार्टियां भी टिकेट को लेकर मन्थन और मनन के दौर से गुजर रही है वही महिला आरक्षन कानून लागू होने के बाद महिलाओं को भी बड़ी संख्या में प मतुप्रदेश कॉंग्रेस में टिकेट